प्रमुक मुद्धों पे तो इसी कड़ी में आपका जो हमारा मुद्ध है वो है कच्छ थिवू देव हाली में ये काफी सूर्ख्यों में रहा है समाचारों में रहा है और ये किस कारण रहा है अगर हम इस पर बात करें ठीक है कि इसे पहले अविस्टवास प्रस्ताव पर चर्टा करेंगे तो 2023 में विपक्षिद्वारा जो मोदी सरकार है उनके खिलाब एक کnes प्रस्ताव लाए गया था तो इस अविस्वास प्रस्ताव के दौरान जब पियम मोदी जी ने अपने जो भाशन दिया था उसमें ये जो कच्छ थेवी दीप है उसकी चर्चा की थी इस करण वो समचारों में रहा था तब इसके अलावा हम तमिल नाडू में चुनाप रचार के दौरान भी मोदी जी तमिल नाडू राज और इस दीप का भी सम्बन है अब हम आगे देखेंगे कि तमिल नाडू राज के साथ इस कच्छ थेवी दीप का क्या सम्बन रहा है इसके अलावा आर्टियाई ठीक है राइट टू इंफॉमेशन राइट टू इनफॉमेशन के तहट इस दीप के से जो विजेःपी यानि की भारतीय जन्टा पार्टी से जो प्रत्यासी है लोकसवा प्रत्यासी की अन्ने मलाई ठीक है की अन्ना मलाई जी ठीक है इनके द्वारा आटियाई दायर कर इस दीप के सम्मन में जानकारी लिए गई थी जो कि अन्या मलाई है यह पूर्व आईपिय सद्धिकारी रह चुके हैं जिन्होंने त्याग पत्र दे के भारती जंदा पार्टी जॉइंट कर लिए और तमिल नाडू में यह काफी भारती जंदा पार्टी में काफी ऊंचे ओहदे पे हैं और वरतमान में वहां से लोकसभा प्रत्यासी भी है ठीक है तो इस कारण यह सुर्ख्यों में रहा है इसके अलावा अब हमारे अहां जब इस दीप को लेके इतनी चर्चाय होंगी तो जाहिर सी बात है कि यह दूख अभी ज़सका है उसके भी अब प्रतिक्रिया तो आहेंगे ही इस संबंध में तो से लंक ने इस दूख om P इची प्रतिक्रियादी है ठीक है इसके अलावा हम वर्तमान इस्थिती के बारे में बात करें कि यह वर्तमान में किसका है तो यह वर्तमान में श्रीलंका का ही है ठीक हमने श्रीलंका को यह दे दिया है तो वर्तमान में श्रीलंका का ही है और रही बात अगर प्रश्न यह हम उस पर मुकर जाएं या फिर उस पर पलट जाएं या उस पर फिर बाद में ठीक है हमारी द्वारा दिये गए छेत्रों पर फिर से हम अपना दावा आपत्ती करते हैं तो इससे जो वेस्ट्विक यानि कि इंटरनाशनल इस्थर पर हम पर कौन ही विश्वास करना चाहेगा इससे एक नकारात्मक छवी भी बनती है पूरे इंटरनाशनल इस्थर पर ठीक है तो ऐसे किये हुए समझ होते ऐसे वापस नहीं लिया जा सकता और यह द्वीप का काफी सामरी महत्वभी है अब हम बात करते हैं कि यह द्वीप कहां रिलाई करता है यानि कि द्वीप कहां अस्तित है तो यह जो है आपके सामने यह एस्या पैसिफिक जnde की जो एसिया महादीप है उसका एक मानचित्र है ग्यार राजने तीक नॉन पॉलिटिकल मानचित्र है तो अगर इस यह जो मानचित्र है इसके हम इस भाग पर हम को जहां पे वह जुद जो हएब इंडिया, इंडिया है, ठीक है इस पर तो हो रहा सा, ठीक है ये है इंडिया, और इंडिया का ये तमिल नाडु स्टेट है, ठीक है ये तमिल नाडु है, ये तमिल नाडु स्टेट है, अब इस तमिल नाडु और ये पाक, याने की जो पाक जल संदी, ठीक है, ये यह पाख जलसंधी का नाम रखा गया तो पाक से यह यानर दूल रख़ रख़ा गया तो यह अप पम्नदीप अंदर ही यह जो रामेश्वरम ठीक है काफी प्रसिद्ध DON जगह है यह आप रामेश्वरम देख्षरम रामिश्वरम यहां पर अवस्तित है और यह स्रिलंका है और यह स्रिलंका का तलाई मननार तो यह जो रामिश्वरम है यहां पर ही धनुसकोडी जो ब्रिज आदम ब्रिज और स्री राम सेतू है जो भगवान राम है उनके त्वारा सेतू निर्मार करके श्रिलंका गए थे त लाई मननार के बीच केबल 14 किलोमीटर का ही गैप है तो इतना मतब छोटा सा ही रास्ता है और यहीं पे हम पाएंगे कच्छ थीवु दीप ठीक है यह हमारा में कच्छ थीवु दीप तो आप देख सकते हैं दोनों देश के पास में ही यह इस्तित है और यह जो स्री राम है ठीक है वो यहां पे है यहां पे सेवी सेतु समुद्रम परियोजना भी प्रस्तावित है इन जो तलाई मननार और यह जो पाक जलसंदी है उसके मद्ध ठीक है इन दोनों के मद्ध सेतु समुद्रम परियोजना भी प्रस्तावित है तो यहीं पासी में कच्छ थीवु द दो भी अवस्तित है ठीक है और यहां पर है जाफना यह जो जाफना है स्री लंका का इसके समन्द में भी आगे कुछ विसेश तत्य है यह भी हम आगे देखेंगे ठीक है तो आशर करता हूं आप इस पर समझ पाई होंगे कि यह कहां लोकेट करता है ठीक है यह जो जानकारियां है उस पर हम नजर डाले तो देखते हैं कि यह दूइब का निर्मार कैसे हुआ ठीक है तो जानते हैं कि इस दूइब का निर्मार कैसे हुआ तो प्राचिनकाल से ही बहुत सारे ज्वाला मुख्य उद्गार होते रहे हैं तो वैसा ही एक ज्वाला मुख्य वरान एक जॉआला मुख्या उद्गार हुआ और यह जुआला मुख्या उद्गार होता है यह अपने साथ बहुत सारा जो पदार्थ है ठीक है जो धर्ती के अंदर रहता है जैसे पिगले हुए लावा के रूप में वो सब को बाहर निकाल के फेक देता है ठीक है तो फिर ब कि हम खैत्रफल के बारे में जाने तो not more than 285 एकर ठीक है तो 285 एकर इसका तब लगभग एरिया है ठीक है एकर में है अब ध्यान में रखेगा एकर ठीक है 250 एकर इसका एरिया है इसके अलावा बात यह आती है कि आहां मानव निवास करते हैं या नहीं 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 यहां यह कि मानव निवास है तो यह अनुकूल नहीं है ठीक है मानव निवास के लिए प्रतिकूल है क्यों कि मानव की जो प्रतिदीन के जो नियमित जो आविशक्ता होती है जैसे बोजन पानी वो सबकी अपलब्दता यहां नहीं है तो यहां मानव निवास के यह अनुकूल नहीं तो यहां मानों के पीने लायक पानी और बोजन की अनुपलब दरता है हम यह कह सकते हैं तो इसके अलावा जो और जो जानकारी है वह देख लेते हैं कि यह दीप का इतिहास क्या रहा है तो अगर हम इस दीप के इतिहास के बारे में जाने तो यह दीप जब चौदवी सताब्दी में बना इसके बाद यह शिलंका का जो जाफना सामराज्य है मैंने तब भी आपको कहा था कि यह जाफना सामराज्य है इसके समन्द में हम आगे भी अन्यजानकारी देखेंगे तो यही जो जाफना सामराज्य है, ठीक है, यह सिलंका का एक जाफना सामराज्य है, ठीक है, जाफना सामराज्य के अंतरगत रहा, कब यह निर्मान के बाद से, फिर आया सत्रवी सताब्दी, तो सत्रवी सताब्दी में यह रामनत जो जमीदारी है, ठीक है, रामनत जो सेतुपती ठीक है गॉप मधास कर सेतूपति जो जमीदारिके जो जमिदार से कॉप बास कर सेतूपती जी थी यह उनके अंतरगत रहा पर ब्रिटिश राज फिर बिटिश राज। के दोरान ये मदरास प्रेशिदेंची थी कहolan मदरस प्रेशिदेंची के अंतरगत रहा तो यह इस दीब के प्रशाशन का एक ब्रीफ इतिहास रहा कब आजादी के पहले ठीक है पहले जाफना सामराजी फिर रामनत जमीदारी के अंतरगत भासकर सेतु पती के अंतरगत फिर इन्होंने जो है मद्रास प्रेशिडेंसी के अंतरगत यह रहा और 1969 में जो मद्रास इसका नाम परिवर्तित करके तमिल नाडू कर दिया गया तो तमिल नाडू से यह मद्रास से यह तमिल नाडू हो गया हमने मैप पे भी यह जाना ठीक है तो यह रही इसके समंद में यह जानकारिया अगर हम आगे देखें ठीक है कि आजादी के पश्याद क्या इस्तिती रही अभी जो हमने जिस पर बात की वह तो आजादी के पहले की इस्तिती है तो अभी अगर हम आजादी के बात की इस्ति जब भारत आजाद हुआ तो इसके बाद वो कुछ exercise करना चाहता यानि युद्ध अभ्यास करना चाहता था लेकिन श्रीलंका के द्वारा मना किया गया कि नहीं आप यहां पे exercise या जो युद्ध अभ्यास है वो नहीं कर सकते और फिर 1955 में हमको तो मना कर दिया गया इंडिया को लेकिन श्रीलंका नहीं यहां पर अपना एयर फोर्स का एयर फोर्स exercise कर दिया 1955 में ही और 1961 में इस सम्मन्द इस दीब के सम्मन्द में हमारे जो पहले प्रदान मंत्री है ठीक है जवाहाल नाल नहरू जी उनके द्वारा यह कहा गया कि इस दीब का कोई ज्यादा महत्व विशेश महत्व हमारे लिए नहीं है ठीक है ऐसा उनके द्वारा कहा गया फिर 1974 और 1976 में के दौरान दो सम्झोते किये गए किसके द्वारा जो भारत की जो पहली महिल्या प्रदान मंत्री थी और पहली रच्छा मंत्री भी कॉन मानिय श्रीमती इंदरा गांधी जी उनके द्वारा 1974 और 1976 में दो सम्झोते किये गए और इस सम्झोते के अंतर गया थी जो श्रिलंका है उनको यह जो कच्छ थी वी दिवफ है वो टांसफर कर दिया गया ठीक है हस्ता अंतरित कर दिया गया एग्रिमेंट के दौरान ही तो 1976 और 74 और 76 में हमने इसे स्विलंका को स्वाब दिया ठीक है एग्रिमेंट के ताथ इसके बाद आता है 1991 सन 1990 तो जो तमिल नाडू की जो इस्टेट असेंबली यानि की तमिल नाडू राज्य की जो विधान सभा है उनके द्वारा एक रिजॉलूइशन यानि के प्रस्ताव इसके बाद आता है 2008 तब 2008 में ततकालीन जो वहां की तमिल नाडू की जो सीम थी कौन जै लेलीता जै लेलीता जी इनके द्वारा सुप्रीम कोट में एक केस दायर कीएगए किस लिए तो यह जो दीब का जो 1976 और 1974 के दौरान समझोता करके इस दीब को दे दिया गया था और अभी हाली में यह काफी फिर चर्चा में रहा ठीक है तो यह इस दीब का पूरा इतिहास था और आपने काफी पिछले कुछ दिनों में या फिर पहले भी यह सुना होगा कि हमारे जो भारती मचवारे हैं उनको स्रिलंका द्वारा कई बार पकल लिया जाता है उन पर गोल यह जो मेरी टाइम बांटरी है यानि कि जो दोनों देशों के मद्धि जो समुद्रिक सीमा का जो भी भाजन है यह देख सकते हैं आपको बताया भी ता कि यहां से यहां तक केवल 14 किलोमेटर का ही गयाप है तो जब मच्वारे ठीक है मचलियों या फिर जो भी चीजे उनक जाते हैं ठीक है तो स्रिलंका की पुलीस द्वारा इनको पकल लिया जाता है जो एईजेट है मतलब exclusive economic zone ठीक है जो 1982 में UN द्वारा बनाया गया था UN clause ठीक है तो इनके 200 Nautical Mile है victor का निर्मार आदी कर सकते हैं तो यहां बात आती है कि इन दोनों के मद्भें तो है नहीं 200 Nautical Mile है न तो अगर तो इस पेर भी रूल है कि अगर ऐसी कोई इस्तिति नेन्मित हो जाती है कि 200 Nautical Mark यहां पर स्पेस ही नहीं है तो दोनों देश हापस में समझाता है या फिर जो भी है अपनी सीमा का विभाजन कर सकते हैं तो इसलिए जो मिडिटाइन मतलब बाउंडरी भी है आपकी जो डॉट डॉट देख सकते हैं ठीक है यह इस वाला पार्ट के शिलंका है और यह वाला असपास के जो खेतर के जो भी मच्छवारे होते हैं तो उनको इन सब इस यान की इन सब परिशानियों का भी सामना करना पड़ता है ठीक है और आप यह बात यह भी याद रखेगा कि जब भी हम इंडिया का मैप बनाते हैं तो साथ में स्री लंगा को भी बनाते हैं है स्री लंका का मैप बनाते हैं तो आशा करता हूं आज का जो हमारा टॉपिक था उसको आप ठीक बहतर धेंग से समझ पायोंगे आपको यह जानकारी तथ्यात्मक वो रोचक लगी होगी ठीक है धन्यवाद जो हमारा टॉपिक वह झूझवा जग झालै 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 गिरनीवा